स्वागत है आपका ThePrint में। बिहार का जनादेश, यानी कि बिहार एक ऐसा प्रदेश जिसके बारे में कहा जाता है कि वहाँ की राजनीतिक चेतना जो है उसकी कर्म भूमि है। हमारे साथ हैं Smrat Shoudary, जो कि बीजेपी के स्टेट प्रेसिडेंट हैं और डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर भी हैं। तो इनसे जानते हैं। सम्राट जी, आप ये बताइए कि ये जो चुनाव है, ये चुनाव क्यों अलग है? अगर आप 2019 से इसकी तुलना करें तो ये जो लोकसभा चुनाव है किस मायनों में अलग है?
देखिए, उसका मायने में इसलिए अलग है कि ये पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं जिन्होंने पहली बार काम के आधार पर वोट मांगा है, कमिटमेंट के आधार पर मांगा है, गारंटी के आधार पर मांग रहे हैं। इसके पहले कोई प्रधानमंत्री कभी भी डेवलपमेंट इशू, विकास के इशू पर सिर्फ तुष्टिकरण या किसी माहौल पर राजनीति को लड़ते थे। लेकिन नरेंद्र मोदी जी ने गरीब कल्याण के काम किए, खाना दिया, घर दिया, पानी दिया, बिजली दिया, एक एक चीज, शौचालय दिया, गरीबों के कल्याण, युवाओं के लिए स्टार्टअप की शुरुआत किया, रोजगार बढ़ाया। आज दुनिया में सबसे ज्यादा विकास करने वाला देश है भारत है। अन्नदाता, किसानों की चिंता किया, किसानों के खाते में सीधा पैसा देने का काम। और सबसे बड़ी चीज है कि नारी शक्ति को ताकत दिया। यहाँ क्या है, हिंदुस्तान में ये प्रथा थी कि हिंदुस्तान में अपनी माँ बहन को लोग बढ़ाते थे राजनीति में, कहते थे महिला का विकास हम कर रहे हैं। मोदी जी आए, मोदी जी ने सबके सपने को साकार किया। श्रीमती सोनिया गांधी ने कहा कि मेरे पति राजीव गांधी का सपना था कि महिलाओं को आरक्षण मिले, उसका भी सपना साकार मोदी जी ने ही किया। तो ये मोदी जी हैं जो सब मुमकिन है। और सबसे बड़ा है कि गरीब का बेटा और फकीर आदमी, आज भी इस देश में सबसे गरीब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं और कल भी रहेंगे। ये सबसे बड़ी बात, कोई पॉकेट नहीं है, जो नेता दिखते हैं उसके पॉकेट दिखते हैं और लोग भ्रष्टाचार में इसी के लिए लिप्त होते हैं। मोदी जी की सरकार लगातार देश को बढ़ाना चाहती है और पार्टी को भी कभी-कभी अनईजी फील हम लोग करते हैं उनके डिसीजन से, लेकिन वो देश के लिए किसी भी हालत में किसी की बात नहीं सुनते।
तो ये कुल मिला के चुनाव मोदी जी का चुनाव है। अगर स्टेट की बात करें तो ये नीतीश कुमार का चुनाव नहीं है, ये नरेंद्र मोदी का चुनाव है।
देखिए, पूर्ण रूप से भारत की सरकार बननी है। <coughs> नरेंद्र मोदी जी के सहयोगी के तौर पर नीतीश जी हैं, बड़े नेता हैं बिहार के, बिहार में काम किया। श्री बाबू के बाद वही पहले मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने बिहार में कुछ काम किया, इसलिए नीतीश कुमार जी का भी एक बड़ा योगदान है।
बिहार के क्या ऐसे मुद्दे हैं जिनको कि आप जनता के बीच में ले जा रहे हैं? सिर्फ नरेंद्र मोदी का डेवलपमेंट है या फिर आपका कोई और भी विज़न है जिसको कि आप ले जाना चाहते हैं स्टेट?
नहीं नहीं, अभी तो एकदम शुद्ध नरेंद्र मोदी जी का चुनाव है, प्रधानमंत्री जी का चुनाव है। देश में जो उन्होंने काम किया, देश के लिए जो कमिटमेंट किया था, चाहे वो 370 हो, राम मंदिर हो, यूसीसी का भी हम लोगों ने फिर से कमिटमेंट किया है कि आगे के दिनों में इसको भी पूरा करेंगे।
हम्म, तेजस्वी यादव बार बार आप पे ऊपर आरोप लगाते हैं कि आप लोग रोज़गार पैदा करने में नाकाम रहे, एम्प्लॉयमेंट जो और इन्फ्लेशन जो सबसे बड़ी कमजोरी है बीजेपी की, तो आपको क्या लगता है कि
कहाँ में उनको पता नहीं होगा ये कहाँ रिपोर्ट है? मतलब बच्चे को पता नहीं है, अब हम लोग इसमें कुछ नहीं कर सकते। बेसिकली उनके पिताजी को पंद्रह साल बिहार के लोगों ने राज करने का मौका दिया, काम नहीं किया। बिहार यदि आज डंप है, बिहार डेवलपिंग स्टेट नहीं है, उसका मूल्य कारण है लालू प्रसाद। लालू प्रसाद ने गुंडों को बढ़ावा दिया, अपराधी को बढ़ावा दिया, भ्रष्टाचार किया, अलकतरा पी गए, चारा खा गए, गरीब बच्चों के जमीन ले लिए नौकरी के बदले। तो लालू प्रसाद जी का यही इतिहास है, परिवार का इतिहास। गुंडागर्दी से चाहता है सत्ता ले ले, ये नहीं है। लोकतंत्र है, लोक लज्जा से चलता है। उनके यहाँ सिर्फ परिवार है, कुछ नहीं है दूसरा, सिर्फ अपने परिवार के लिए जीते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। इसलिए उनको पता ही नहीं है। बाप पिताजी उनके लगातार ये कहते रहते हैं संविधान खतरे में है, उनको सत्ता नहीं मिला तो संविधान खतरे में, वो जब आ जाते हैं तो पूरा आतंक का राज स्थापित कर देते हैं। लोगों का कल्याण की बात कीजिए, अपने परिवार का कल्याण का बात खत्म कीजिए।
एक जो आप लोग हालांकि बीजेपी ने सपोर्ट किया इस कदम को कि जब नीतीश कुमार ने कास्ट सर्वे की बात कही, लेकिन नेशनली बीजेपी कास्ट सर्वे
कोई विरोध नहीं है।
हम्म,
भारत में भी भारतीय जनता पार्टी का कोई विरोध नहीं।
हम्म,
भारतीय जनता पार्टी ने साफ तौर पर कहा है कि मैं इनका समर्थक हूं, मैं इसका विरोध नहीं करता हूं। बिहार में हमने इसको कराया, नीतीश कुमार जी ने आग्रह किया और हम लोगों ने सहमति दी। कैबिनेट में 16 मिनिस्टर हम थे और हम लोगों ने साथ दिया और हम लोगों ने पास कराया, नीतीश कुमार जी ने पास कराया। इसमें तेजस्वी लालू यादव कहाँ है? ये 3 में है ना 13 में है। सरकार में इनका कोई रोल नहीं था, विरोधी दल के नेता थे, इससे ज्यादा क्या रोल है?
हम्म, हम्म, हम्म,
देखिए ये करते कुछ नहीं है, बोलते बहुत है। लालू जी बोलेंगे आरक्षण खत्म नहीं हो, अरे तो दिया कब था? 15 साल राज किया, एक व्यक्ति का नाम बताए आरक्षण दिया, उसका नाम है श्रीमती Rabri Devi.
और कोई आरक्षण नहीं।
आप ये बताइए कि अभी प्रधानमंत्री ने ये कहा कि कांग्रेस पार्टी जो है वो मुसलमानों को आरक्षण देना चाहती है, कांग्रेस पार्टी जो स्त्री धन है, मंगलसूत्र भी कांग्रेस पार्टी छीन लेती है। आ,
नहीं, फिर ले सकती है।
हाँ, ले सकती है। तो
मोदी जी ने दो चीज बड़ा स्पष्ट कहा। कर्नाटक में जो स्थिति उत्पन्न हुई है, वहां जिस तरह आरक्षण के कैटेगरीज को बदला गया, इसलिए भ्रम पैदा हुआ है। तो इनको साफ करना चाहिए कांग्रेस को कि मंगलसूत्र से लेकर सारे चीजों को संपत्ति भी लेने की बात ये लोग कर रहे हैं। तो संपत्ति में तो यही आता है, महिलाओं के गहने, सोने विरासत में यही रखे जाते हैं।
हम्म, हम्म।
हमारी माँ चली गई लेकिन हमारे घर में आज भी उनका मंगलसूत्र पड़ा हुआ है, तो यही तो है। तो लोगों के चीजों को लेना चाहती है कांग्रेस, इसको क्लियरफाई करना चाहिए कांग्रेस को।
एक जो मुस्लिम, उन्होंने कहा कि जो बच्चे पैदा करते हैं ये कहीं ना कहीं नेशनल रिसोर्स पे जो मनमोहन सिंह का स्टेटमेंट था, आपको लगता है कि बिहार में काफ़ी साइजेबल चंक है मुसलमानों का, और आपकी जो अलायंस पार्टनर नीतीश कुमार, वो काफ़ी मुसलमानों को लेकर कंसर्न रहते हैं?
नहीं, कंसर्न रहते हैं, काम करते हैं। नीतीश कुमार जी का स्पष्ट है, मोदी सरकार हो अल्पसंख्यक के लिए काम हुआ, नीतीश सरकार हो अल्पसंख्यक के लिए काम हुआ। फर्क क्या है? फर्क ये है, इनका कहना है तुष्टीकरण नहीं करेंगे, पहला अधिकार पूरे देश का होगा, एक समाज का नहीं होगा, एक समूह का नहीं होगा। बस यही फर्क है और कोई फर्क नहीं। मोदी जी का, का कहना है पूरे देश के लोगों का इसमें हिस्सेदारी है, एक समाज का कैसे हो सकता है, एक समूह का कैसे हो सकता
एज ए अलायंस पार्टनर आपको लगता है कि जो जेडीयू है, आपका वोट तो ट्रांसफ़र हो रहा है, लेकिन जेडीयू के प्रति कई सारे इलाकों में जिस तरह की रिपोर्ट आ रही है कि थोड़ी सी फटीग फैक्टर है लोगों में।
है? नहीं ना, कुछ नहीं है, एकदम गलत फहमी है आप लोग को।
हम्म,
लालू जी के साथ जेडीयू का वोटर जा ही नहीं सकता,
हम्म,
एकदम लिख के रख लीजिए। लालू जी के गुंडों ने इतना तंग किया है, आज भी इतने अपराधी हैं उनके साथ, वो जा ही नहीं सकता।
तो लॉ एंड ऑर्डर अभी भी आपको लगता है कि 25 साल के बाद भी
एकदम रूल ऑफ लॉ है। बिहार में कोई गुंडा सड़क पर नहीं घूम सकता है, कोई शराब माफिया नहीं घूमेगा, ऐसा स्पष्ट रहिए।
आप बहुत शुरू से इस बात को लगातार कहते रहे हैं कि माफिया राज खत्म होना चाहिए बिहार में, मैं ख़त्म कर दूंगा। आ, लेकिन बिहार में अभी भी जो क्राइम की कई सारी घटनाएं होती रहती हैं, आप उसको कैसे चैनलाइज करेंगे?
देखिए, ऑर्गेनाइज क्राइम, ऑर्गेनाइज क्राइम जो सीएम हाउस से चलता था वो खत्म हो गया।
हाँ।
यही है नीतीश जी का जादू।
लेकिन हम्म,
ऑर्गेनाइज क्राइम नहीं है, लोग कर रहे हैं अपराध, इसमें कहीं नहीं गड़बड़ तो कुछ लोग कर ही रहे हैं। इसी के लिए हम लोगों ने मार्च में कानून बनाया है और इसका लिस्टिंग का काम शुरू कर दिया है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और एसपीज के द्वारा।
लिस्ट का काम हो रहा है, चुनाव खत्म होंगे, आपको असर दिखाई देगा।
आपने ये कहा था कि मैं पगड़ी तभी उतारूंगा वाला जो आपने वादा किया था।
नहीं, मुख्यमंत्री जी ने तो इस्तीफा कर ही दिया ना, यहाँ तक यदि आप कह रहे हैं, लेकिन एकदम स्पष्ट रहिए, मैं भगवान राम का वंशज हूँ और भगवान राम ने तो अपने पिता को वचन दे दिया तो वनवास चले गए, मैं भी जाऊंगा प्रभु श्री राम के चरणों में ही अपना सर ये पगड़ी भी दान करूंगा।
<laughs> हम्म। हम्म। और आपको लगता है कि नीतीश जी अगले विधानसभा चुनाव में भी आपके पार्टनर रहेंगे या लोकसभा के चुनाव के बाद?
नहीं नहीं, एकदम रहेंगे। नीतीश जी का ये कमिटेड और ये नेचुरल अलायंस है, ये अननेचुरल नहीं है, नेचुरल अलायंस।
हम्म।
नेचुरल अलायंस से बिहार का सत्ता को ठीक किया है, एक ऑर्गेनाइज सिस्टम बनाया, बिहार विकसित होगा एकदम कंफर्म।
और आप कितनी सीटें उम्मीद कर रहे हैं कि लोकसभा चुनाव में? आ,
अभी तक हम लोग को ऐसा कहीं कोई दिक्कत नहीं बुराया बुझा रहा है कि सीटें गड़बड़ा सकता है। हमारे सभी 40 की 40 सीट, लालू जी के आतंक, लालू जी बाहर हैं, लालू जी का परिवार है, तो वोट तो मोदी जी को ही सब देंगे।
एक आपसे सवाल पूछता हूँ क्योंकि आपने आरजेडी में भी काम किया है, जो तेजस्वी यादव की जो लीडरशिप है और लालू जी की लीडरशिप, लालू जी के प्रति लोगों का बहुत गुस्सा था, आ, लेकिन एक पूरी जनरेशन पार हो गई जो उसने उस जंगल राज को नहीं देखा है। आपको लगता है कि वो सेंटिमेंट अभी भी है लोगों में?
एकदम पूरी तरह। 2020 का चुनाव पता कर लीजिए, जनता के बीच में एक भ्रम पैदा हो गया कि लालू जी की सरकार आ रही है, सत्ता पलट दिया एकदम।
हम्म, हम्म,
लालू जी के उम्मीदवार को बिहार की जनता क्यों जिताएगी?
हम्म।
एक एक एमएलए बन जाता, उसकी गुंडागर्दी देख लीजिएगा तो आपको समझ में आएगा। ये तो लालू जी हैं, लालू जी को सत्ता कैसे दे सकते हैं? सत्ता का केंद्र देख के आप शर्मा जाइएगा। किससे मिलूं? लालू जी से मिलूं, राबड़ी जी से मिलूं, तेजस्वी जी से मिलूं, तेज प्रताप जी से मिलूं, मीसा भारती से मिलूं, रोहिणी आचार्य से मिलूं, या पांच बेटियों से मिलूं, किससे मिलूं? बिहार कैसे चलेगा? ये है, इसलिए डर लगता है। बिहार की जनता किसके पास जाएगी? तेजस्वी नहीं सुनेगा तो उसका भाई दो थप्पड़ दे देगा उसको, उसकी बहन चार थप्पड़ दे देगी, सब बहन बड़ी ही है, करेगा बेचारा क्या? यही है, घर में गुंडा राज है। लालू जी का आतंक है, पूरा गुंडा राज है, तो उस परिवार में होना क्या है?
बहुत बहुत शुक्रिया सम्राट जी का। उनका कहना है कि जो लालू जी का रजीम और लालू प्रसाद का जो जिस जंगल राज की बात होती थी वो अभी भी लोगों के जेहन में है और ये एक बिहार का बड़ा नैरेटिव है। और साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जो लीडरशिप है वो बिहार चुनाव के परिदृश्य को डिफाइन करेगा। Shankar Animesh, ThePrint, Patna.